Welcome back to my YouTube channel guys. आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि रजे आज की वीडियो है जनवरी मंथ की complete prediction video with tips and tricks, जैसे कि जनवरी मंथ में कौन सी डेट बेस्ट है एग्ज़ाम के लिए। उससे पहले मैं ये चीज़ बताना चाहूँगी, जैसे कि काफ़ी बच्चों को ये चीज़ नहीं पता, जो फाइनल एग्ज़ाम में रीडिंग आती है वो मोस्टली इन इन तीन वेबसाइट में से आती है, तो आप ये वाली वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि रजे जो एग्ज़ाम की फ़र्स्ट डेट है वो है एट जनवरी, जैसे कि उस दिन डे होगा सैटरडे और उस दिन Academic प्लस GT दोनों का एग्ज़ाम होगा। अगर हम बात करें उनके लेवल की, कैसा लेवल आ सकता है, तो लेवल होगा रजे ईजी टू मॉडरेट, जैसे कि थोड़ा सा ईजी भी आ सकता है। तो अब जैसे कि रीडिंग में आपको आ सकते हैं, लिस्ट ऑफ हेडिंग आ सकते हैं, उसके साथ आपको एमसीक्यूज़ आने के चांसेस हैं। अब हम आगे बात करते हैं, जैसे जैसे कि जो सेकंड डेट देखी गई है रजे वो है फिफ्टीन, जैसे कि उस दिन डे होगा सैटरडे और उस दिन सिर्फ Academic वालों का एग्ज़ाम होगा। अगर हम बात करें लिसनिंग की, तो लिसनिंग समटाइम्स फास्ट आ जाती है तो बच्चों को प्रॉब्लम आती है, तो आप लिसनिंग इस वे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे कि वन टाइम आपको इस वे से प्रैक्टिस करनी है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। आ, उसके साथ मैं कहना चाहूँगी जो लेवल आने के चांसेस हैं वो होगा जैसे कि मॉडरेट, जैसे कि उसमें आपको आ सकते हैं जैसे कि ट्रू फॉल्स नॉट गिवन. अब हम थर्ड डेट के बारे में बात करते हैं। थर्ड डेट है ट्वेंटियथ, उस दिन डे होगा थर्सडे और उस दिन सिर्फ Academic वालों का एग्ज़ाम होगा। जैसे कि रजे उस दिन जो लेवल आने के चांसेस हैं वो होंगे ईजी टू मॉडरेट। जैसे कि आ, मैं ये भी चीज़ बताना चाहूँगी आपको, अगर आपको राइटिंग में या रीडिंग में प्रॉब्लम है तो आप मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं। साथ के साथ टेम्पलेट वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हैं राइटिंग टास्क की, आप वो भी जाकर चेक कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगी। आप सिंपल उसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। अब हम आगे बात करते हैं मंथ की लास्ट। अगर आपकी रिक्वायरमेंट 6.5 बैंड से ज़्यादा है तो आप स्पीकिंग और राइटिंग में कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स यूज़ कर सकते हैं। उसकी स्पेशल प्लेलिस्ट बनी हुई है ऑलरेडी मेरे चैनल पर, आप वो जाकर चेक कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। अब हम बात करते हैं मंथ की लास्ट डेट के बारे में। मंथ की लास्ट डेट है ट्वेंटी नाइन्थ और उस दिन डे होगा सैटरडे और उस दिन Academic प्लस GT दोनों का एग्ज़ाम होगा। जैसे कि रजे अगर हम बात करें उनके लेवल आने के चांसेस, जो लेवल होगा वो रीडिंग का आएगा ईजी टू मॉडरेट और ओवरऑल जो लेवल होगा रजे वो रहने के चांसेस हैं ईजी प्लस। और साथ के साथ आप रीडिंग और राइटिंग की मेरी स्पेशल प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। और वोकेबलरी वाली प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, आप सिंपल वो वाली वीडियोस जाकर देख सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगी। और जल्दी ही डिटेल में प्रोडक्शन वीडियो जल्दी ही अपलोड की जाएगी। I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And thank you for watching.